हाई गाई वेल्कम बैक टो माई चैनल कैसे हो आप सब आई होप आप सब बहुत अच्छी होंगे तो गाई आज की वीडियो में आपके साथ डिफ्रेंट फ्रेंच ब्रेड हेरस्टैल की वीडियो शेयर करूंगी आज की वीडियो में आपको डिफ्रेंट डिफ्रेंट तरीक तो गाइस अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें चैनल को कर दें सब्सक्राइब तो चुलिए गाइस आज की वीडियो स्टाट करते हैं तो गाइस फ्रेंच ब्रेट बनाने के लिए सबसे पहले तो आपके बाल बिल्कु नीट लेंगे घमेन चाहिए दो सबसे पहले आप देख सकते हैं मेंने सेंटर पाटिशन क बना कर भी आप रख सकते हैं और अगर आपको किसी पार्टी फंक्शन में जाना है किसी पार्टी में किसी भी बर्डे में जाना है तो आप इसे किसी भी हीर एसे डेकोरेट कर सकते हैं तो गाई सबसे पहले आप देख सकते हैं कि मैंने सेंटर पार्टीशन किया और इस तरह स सेक्शन बाई सेक्शन लेकर मैं फ्रेंच ब्रेड बना रही हूं और आप देख सकते हैं कितनी नीट अंड ट्लीन ये ब्रेड बन रही है इस तरह से आप साइड से फ्लिक्स भी निकाल सकते हैं आप चाहे तो बाद में सारे बालों की पॉनिटेल कर लें या फिर ब्रेड बना लें या फिर बालों को ओपन छोड़ लें कोई भी जैसे आपको अच्छा लगता है वैसे आप इसे छोड सकते हैं तो देखे कितनी असान है ये वली ब्रेड बनानी और इतनी जाता अच्छी इसकी लूक करती है तो साइड में इसी टिक टैक पिन की हल्ट से सिक्योर कर रही हूं आप चाहे तो दोनों साइड से ब्रेड बना करना पॉनिटेल भी कर सकते हैं रबट बैंड का यूज करके बट मैंने यहां पर टिक टैक पिन लगाई है और बाकी के बालों को मैंने स narratives बाहिए और नहीं साइट में अन्य ल्यायार में पर ट सक्या रहल मुआ होता है है तो लोग सब्सक्राइबी 하지만 कि आखि आपको खमागई से सब्सक्राइब नहीं बतना कर सकते हैं पूंगई स्रट हँछ तेटी Usually W combinedasia बहुत है जदा अच्छा लगता है लुक बहुत अच्छी है अगर आपके बाल लंमे यह लो तब्ली जवाने में 20 तेन स्झ लेञाई लेंगे अगर आपके बाल लंबे हैं तब भी तो देखिए यह फिली ब्रेड बनानी भी कितनी जुदा इज़ी है लेड बस आपको लेते जाना और ब्रेड बना देनी है और इसकी भी लूक आप देख सकते हैं कितनी अच्छी यह यह मैंने इसमें किसी भी असेश्य का आप देख सकते हैं और जो बाकी के बाल है उसमें आप रबर बेंड डाल दीजिए ताकि यह वले बाल आपको बिल्कुल भी डिस्टर्ब ना करें और जो फ्रंट के बाल है उस पे अब हमें फ्रेंच ब्रेड बनानी है यह वली ब्रेड भी अच्छी लगती है आजकल तो बह बाकी के बाल सारे ओपन चोड़ दें या फिर आप मतलब एक जूड़ा भी बना सकते हैं बहुत ही ज़्यादा सुन्दर यह वला हेस्ट्राइल लगता है फैस्टेंड आउटफिट के साथ भी यह वला हेस्ट्राइल बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता और इसकी लुक करते जाना है यह वले हेस्ट्राइल में तो जस्ट एक मिनट ही लगता है एक मिनट में आप यह वला हेस्ट्राइल बना सकते हैं अगर आपने कोई भी वेस्टर आउटफिट पहना है तो उसके साथ भी आप यह वला हेस्ट्राइल कर सकते हैं आप चाहे तो किसी की हैल्प तक पीन मार्किट में आई हुए हैं तो देखिए मैंने सिम्पल टिक-टैक पीन से सिक्योर कर दिया और बाकी के बालों को मैंने अपन छोड़ा हैं अगर आपके बाल चोटे हैं तब भी आप इस hairstyle को बना सकते हैं किसी की help ले सकते हैं इस hairstyle को बनाने के लिए तो देखें next hairstyle के लिए मैं सबसे पहले तो center partition कर रही हूँ दोनों side मुझे french braid बनानी है ये भी hairstyle बहुत ही जदा सुन्दर लगता है जितने भी तरीकों से मैंने french braid बनाई हैं आपने देख थे कि सबी में हमें एक तरह से french braid बनानी है बस किसी में हमें center partition करना है किसी में हमें side partition करना है किसी में हमें front side braid बनानी है और सबकी look बहुत ज़धा अच्छी आती है सारे hairstyle करने बहुत ज़धा easy है तो इस hairstyle में आप देख सकते हैं मैंने center partition किया है center partition करके आपको दोनों साइड से layers लेते जाना है और braid बनानी है दोनों साइड से braid को जोड़ कर आप टिक टैक पिंट से secure कर लीजी और बाद में ponytail बना लीजी या braid बना लीजी ये वले hairstyle भी बहुत अच्छा लगता है अगर आप college going girl है तब भी आप ये वले hairstyle कर सकते हैं तो guys आपको मेरे ये वले hairstyle कैसे लगे आपको ये वली वीडियो मेरी helpful लगी आप मुझे comment box में comment करके बता सकते हैं कि आपको सबसे ज़दा सुन्दर कौन सा hairstyle लगा और सबसे ज़दा easy आपको कौन सा hairstyle लगा hope guys आपको मेरे ये वली वीडियो अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को like subscribe जरूर कर देना तो चलिए guys अब मैं मिलूंगे आपको अपनी next वीडियो में तब तक के लिए thank you bye